बैक दोस्तों, saggy3dm में फिर से एक बार आपका स्वागत है। और जैसे कि आप जानते हो, मेरा एक पुराना वाला वीडियो देखा होगा आप, जस्ट जो लेटेस्ट अपलोड किया था मैंने, जो प्रीवियस वीडियो इसके पहले वाला, तो आपने क्लोथ सिमुलेशंस के बारे में थोड़ा बहुत सीख लिया होगा, क्या होता है, कैसे होता है, मतलब किसने कर सकते हैं। आपके अलावा इसके अलावा भी बहुत सारे अलग अलग सॉफ्टवेयर है जिसके अंदर हम लोग कर सकते हैं, लेकिन ये सबसे ईजी और बेस्ट तरीका है जिसके अंदर हम लोग कर सकते हैं। तो दोस्तों वो सॉफ्टवेयर वगैरह आप प्लीज़ डिमांड ना करें, मेरी रिक्वेस्ट है आपसे। और फिर आप, मैंने भी डेमो ही डाउनलोड करके किया था, तो आप एक बार टेस्ट कीजिए, एक बार देख लीजिए, आपको समझ में आया तो फिर उसके बाद में आप कर लेना बाकी जो भी चीज़ें हैं। और अभी ये जो रिंग है, हम लोगों ने बहुत सारे पहले प्रोजेक्ट में की थी हमने पॉइंट्स एडिटिंग वगैरह के लिए, तो इसके अंदर ही मैंने नेटवर्क से बनाई थी ये। तो इसके अंदर मैं आपको अभी जो टाइटल आपने पढ़ा ही होगा कि हम लोग फ्लो अलोंग सरफेस वाली कमांड इसके अंदर हम लोग देखेंगे। तो ये एक बेस्ट एग्जाम्पल होगा हम लोगों के लिए कि हम लोग इसके अंदर कैसे कर सकते हैं। सो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं इसका। सो उससे पहले मैं नए जो सब्सक्राइबर या नए फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइबर नहीं, जो फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया, तो प्लीज मैं उनको कहूंगा कि सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको ये नई नई चीजें आगे भी सीखने को मिले और हमारे प्रीवियस वीडियोस देख सकते हो आप, और आपको आपके जैसे ही कुछ और सीखने वाले हों आप उनसे जरूर शेयर कीजिए सारी चीजें। और नए नए सॉफ्टवेयर्स, मतलब ईजी वे से करने के तरीके मैं बता रहा हूँ, जरूरी नहीं jewellery हो, हर तरीके का काम हम लोग rhino में कर सकते हैं। और मैं जो जानता हूँ हर तरीके का काम वो मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। और कुछ ही दिनों में जो मरीन के जो यूजर्स है उनके लिए मैं एक चीज दिखाऊंगा इसके अंदर, जो प्लगइन है, तो जिसके अंदर आप rhino के अंदर काफी अच्छे हल्स वगैरह जो है, मतलब सपोर्टिंग वगैरह है, काफी सारी अच्छी अच्छी चीजें बना सकते हो। और मैं उसके ऊपर वर्किंग कर रहा हूँ, क्योंकि मैं मरीन का नहीं हूँ, क्योंकि मैं मरीन लाइन से नहीं हूँ, तो मुझे ज्यादा पता नहीं है, लेकिन जितना मैं बता पाऊंगा मैं उतना आपको एक्सप्लेन करूंगा। और उसके अंदर शायद आपको पहले से पता हो तो आप जरूर मुझे बताइए अगर मेरे से कुछ गलती होगी तो, लेकिन वो नेक्स्ट टाइम के लिए दोस्तों। लेकिन अभी हम लोग जो फ्लो अलोंग सरफेस है वो हम लोग कमांड इसमें देखने वाले हैं। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं फ्लो अलोंग सरफेस की जो कमांड है उसके अंदर। तो इसके लिए सबसे पहले मुझे चाहिए कि एक सरफेस चाहिए दोस्तों। तो दोस्तों दो तरीके से होता है। तो फर्स्ट कमांड है create uv curve, ठीक है दोस्तों। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, इसको मैं अभी हाइड कर रहा हूँ, मैं इसको कॉपी करके नई फाइल में लेता हूँ दोस्तों, मिलीमीटर्स में, और इसको मैं पेस्ट करके हाइड कर देता हूँ और एक आपको दिखाता हूँ मैं 18 mm का जो बनाया मैंने, ऑफसेट मैं यहाँ पर रखता हूँ और शेयर करके जितनी भी कमांड्स दोस्तों यूज़ की है कर रहा हूँ मैं, ये सब आपको मैं बता चुका हूँ। सो आपको फिर से बताने की मुझे ज़रूरत नहीं है। अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया तो आप मुझे ज़रूर बताइए, मैं आपका ज़रूर शेयर करूँगा कि कौन से वीडियो में है। तो ये मैं एक कुछ बना रहा हूँ, रफली बना रहा हूँ दोस्तों, बस आपको समझाने के लिए मैं आपको एक फ़र्क बताना चाह रहा हूँ इसमें, जो मैं आप बहुत ज़रूरी है बताना। ठीक है दोस्तों, तो अभी मैं इसमें सेक्शन कमांड से पॉइंट्स बना लिए और यहाँ से sorry select points and delete. Okay दोस्तों, एक कुछ बनाया मैंने ऐसा वायर फ्रेम में ही है। अब नेटवर्क सरफेस से let's see कि क्या बन सकता है। ओके, और शेडेड करके दिखा देता हूँ मैं। ओके दोस्तों, ये उल्टा है, सरफेस नेगेटिव है, तो इसको DIR। दोस्तों ये देखिए कलर अलग अलग है, तो इसका अलग अलग कलर कैसे करना है, मतलब आपको समझ लीजिए बाय डिफॉल्ट आप कुछ भी देखते हो आप, सॉरी दोस्तों, इसमें जैसे ऐसे तो आपको पता नहीं चलता इसमें कि रिवर्स कौन सा है और पॉजिटिव और नेगेटिव सरफेस कौन सा है, उल्टा सरफेस नहीं है। तो मैंने इसके अंदर कुछ एडिटिंग की है मेरे सेटिंग में, तो मैं आपको इसके लिए अलग से वीडियो बना के, छोटा सा वीडियो बनेगा, मैं ज़रूर बताऊंगा, शायद नेक्स्ट वीडियो में ही हो। सो दोस्तों प्लीज़ देखते रहना saggy3dm को। और हम इसके अभी जो है मैं रिवर्स कर रहा हूँ, ये हाइड कर रहा हूँ मैं, मुझे जो नहीं चाहिए। और दोस्तों देख सकते हो ये जो सीम है ये यहाँ पर लेना है मुझे, तो एक मिनट में पहले अनहाइड करता हूँ। SRF seam, SRF seam, ठीक है, मैं आपको कमांड दिखा देता हूँ। ये देखिए SRF सीम की कमांड डाली, इंटर किया मैंने, और मैं अभी इसको नीचे की तरफ ले रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, ये आ गया है। अब मैं पूरे curves को सिलेक्ट करके हाइड कर देता हूँ। देखिए अब ये सरफेस रिवर्स है, उल्टा करूंगा मैं, तो DIR command, direction command डाल दी, राइट क्लिक हो गया है। ये देखिए तो नेगेटिव सरफेस अंदर चला गया है। ओके दोस्तों, अब दोस्तों create uv curve अभी है क्या एक्चुअली, तो create uv curve क्या करता है कि ये जो सरफेस है यहाँ से मतलब कट कर देता है और इसको ये यहाँ से फैलाएगा, यहाँ से फैलाएगा ऐसे, और ये फ्लैट करेगा, और ये जो डोम है इसको भी फ्लैट करेगा, एक रेक्टेंगल शेप में बना के यहाँ पे रख देगा। अप्रॉक्स होता है, मतलब एकदम भी अप्रॉक्स नहीं होता है, कुछ मैच करने की कोशिश करता है वो। तो दोस्तों मैं अभी कमांड डाल रहा हूँ, आपको कमांड दिखा देता हूँ, create uv curve. ठीक है दोस्तों, अब इसके अंदर आपको पूछेगा curves, इसके ऊपर कुछ curves वगैरह है क्या, तो नहीं है। तो राइट क्लिक करोगे आप, देखिए एक रेक्टेंगल शेप में बन गया। अब इसके ऊपर मैं एक टेक्स्ट लिखता हूं, saggy 3DM। Okay okay ठीक है दोस्तों, ये मैंने लिख दिया है। मैं स्केल करता हूँ थोड़ा कि इसके अंदर फिट हो जाए परफेक्टली, और अलाइन करके कॉन्सेंट्रेटिक करके, ओके ग्रुप करना पड़ेगा दोस्तों। अलाइन करके कॉन्सेंट्रेटिक करके इसको बीचों बीच रख दिया मैंने। ठीक है दोस्तों, मैं थोड़ा सा दूर रखता हूँ। ठीक है, अब ये जो सरफेस है ये एक रेक्टेंगल इसमें बन गया है। अब मैं इसको फ्लो करता हूं मेरे इसके ऊपर, सरफेस के ऊपर। ये कर्व है दोस्तों, ठीक है। इसको आप एक्सट्रूड भी कर सकते हो, अगर आपको चाहिए तो आप एक्सट्रूड कर लीजिए। मैं एक्सट्रूड कर लेता हूँ, बोथ साइड नहीं करता हूँ, ऊपर के साइड ही करता हूँ सिर्फ। ओके दोस्तों, कर्व हाइड कर दिया मैंने और इन सबको मैं ग्रुप करके रख दिया मैंने। अब मैं कर रहा हूँ flow along surface, आपको कमांड दिखा देता हूँ, flow along surface. Flow command हम लोगों ने पुराने वीडियोस में देखी है, 2-3 वीडियोस पहले ही देखी है हमने, तो ये दे दी मैंने। और उसके बाद में आ गया है, आपको फिर से दिखा देता हूँ मैं जूम करके। कॉपी यस है, मतलब इसकी जो कॉपी है ये होगी, मतलब ये ओरिजिनल भी रहेगा और ये भी रहेगा। रिजिड मालूम है आपको सॉलिड की सॉलिड चाहिए या बेंड जैसा होना चाहिए, तो मैं रिजिड नो रखता हूँ अभी फिलहाल के लिए। प्लेन, अब ये मैं आपको बताता हूँ, ये बहुत जरूरी ऑप्शन है। यहाँ पे क्रिएट यूवी करोगे तो आपको प्लेन करना पड़ेगा, प्लेन पे क्लिक करना पड़ेगा। और जैसे ही आप प्लेन के ऊपर क्लिक करते हो तो आपको रेक्टेंगल के लिए पूछेगा, तो आप इसको इस रेक्टेंगल को सिलेक्ट करना पड़ेगा और फिर आपको इसके ऊपर क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद में ये देखिए ये ऑपोजिट साइड में आया हुआ है, मतलब ये जो अपन ने क्रिएट यूवी किया है ना, ये उल्टे साइड में आया हुआ है। तो प्लेन करूंगा वापस से और फिर आप थोड़ा इधर क्लिक कीजिए तो देखिए ये इसके ऊपर आ चुका है। मेरी हिस्ट्री ऑन है दोस्तों, आपके हिस्ट्री की कमांड आपको पता ही है, मैंने बताई है। तो मैं इसके अंदर मैं क्या कर रहा हूँ, और मेरा गम्बल ऑन, इसको थोड़ा सा नीचे ले रहा हूँ मैं, देखिए अंदर चला जाएगा, ये देखिए अंदर चला गया। तो ये इसके अंदर चला गया है और थोड़ा सा टाइम लग रहा है, ओके हो गया है। ये देखिए, तो इस तरीके से ये बन चुका है। तो आप एक चीज समझ सकते हो इसके अंदर, देखिए एस छोटा हो गया है, GY बड़ा हो गया है, 3DM फिर छोटा हो गया है। मतलब आप ये जो सरफेस है ना, ये एक्चुअली यहाँ पर छोटा है। ठीक है, मैं इसको स्केल 1D करता हूँ, आपको दिखा देता हूँ।
अब आप देखिए इसके साथ क्या होता है, ये देखिए तो ये इतना पतला हो गया यहाँ पे देखिए, मतलब ये जो कर्वेचर है ना, जैसे एवरेज है, समझ लीजिए यहाँ पे 10 है, एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे 10 है, यहाँ पे है 5, 50%, ठीक है, मतलब 10 एंड 5। तो जैसे ये पूरा 10 10 10 सब जगह पे 10 का ही बनेगा ये विड्थ में। तो हम लोगों ने 10 के हिसाब से बना दिया, लेकिन जब ये फ्लो होगा तो जहां पर 10 है उस 10 के हिसाब से तो रहेगा, लेकिन जैसे ही 5 के हिसाब से हो जाएगा ना, तो ये ऑटोमेटिकली ये यहाँ पर ये 5 के हिसाब से श्रिंक करेगा, इसको श्रिंक करेगा, मतलब ये छोटा करेगा, ठीक है दोस्तों। तो एक ये ऑप्शन है जो हम लोग फ्लो अलोंग सरफेस से कर सकते हैं। इसके अंदर आपका जैसा सरफेस है वैसा ही गया है, ये देख सकते हो आप, ठीक है। और इसके अंदर और एक ऑप्शन है जो आपको मैं बताना चाहूंगा, जो है रिजिड यस और नो का। तो मतलब वो गोलाई देखिए, आप फिर से देखिए, गोलाई और डोम वगैरह सब कुछ परफेक्टली ले लिया उसने। और दूसरा एक ऑप्शन ऐसा है जो रिजिड यस करने के बाद होता है। मैंने फ्लो कमांड दी, सिलेक्ट ऑब्जेक्ट, ध्यान रखिए सिलेक्ट ऑब्जेक्ट मेरा फ्लो अलोंग सरफेस। अब आपको रिजिड नो करना है, प्लेन को सिलेक्ट किया मैंने और क्लिक करके रेक्टेंगल बना लिया मैंने और क्लिक किया मैंने, तो ये देखिए परफेक्टली ऐसा ही आ गया, ये देखिए। तो दोस्तों आपको मैं और एक चीज समझाऊंगा इसके अंदर जो आपको नोट डाउन करनी पड़ेगी कि जब आपको कुछ भी डायमंड्स या प्रॉन्ग्स अगर आप यहाँ पे बनाते हो और आप जब फ्लो अलोंग सरफेस करते हो तो आपको रिजिड यस करना ही पड़ेगा, क्योंकि डायमंड कभी बेंड या डोम नहीं होते, प्रॉन्ग्स भी बेंड और डोम नहीं होते, मतलब टेढ़े मेढ़े नहीं होते, स्ट्रेट ही रहते हैं। तो आपको prongs, cutters and stone, sorry prongs, stones या डायमंड्स और कटर्स, कटर्स अगर है बनाया तो अगर फ्लैट पे बनाया आपने तो आपको वो रिजिड यस करके ही अपलोड इसके ऊपर या इसके ऊपर शूट करने पड़ेंगे फ्लो अलोंग सरफेस करके। ध्यान रखिए प्रॉन्ग्स, स्टोन्स एंड कटर्स, ठीक है दोस्तों। और बेजल वगैरह हो तो भी ठीक है, मतलब सेटिंग का पार्ट या डायमंड से रिलेटेड कोई भी पार्ट हो तो आपको रिजिड यस करके करना पड़ेगा। अगर आपने कुछ ज्योमेट्री बनाई है, कुछ टेढ़ा मेढ़ा बहुत अच्छा सा सरफेस वगैरह बनाया है, फ्लावर डिलाइज वगैरह ऐसा कुछ मतलब बनाया है, तो आप इसके ऊपर रिजिड नो करके भी आप फ्लो करोगे तो आपका अच्छा रहेगा। सो दोस्तों एक ये चीज नोट करने वाली है आपकी, तो प्लीज नोट करके रखिए, याद रखिए, जैसे भी रखिए आपको याद रहना चाहिए चीज, ठीक है दोस्तों। तो एक ये चीज है, इसके अंदर आप मतलब फ्लो अलोंग सरफेस से काम कर सकते हो। अगर आपको कुछ ही चीज में ऐसा होता है कि कभी कभी फ्लो अलोंग सरफेस आपको नहीं कर पाते हो, परफेक्टली नहीं आता, तो आपको एक चीज समझाना चाहूंगा मैं इसके अंदर कि आपको क्या करना पड़ेगा, कुछ चीजों पे जहां पर आपको जरूरत है उतने एरिया में आपको एक सरफेस बनाना पड़ेगा। जैसे कि अभी सरफेस है तो मुझे यहाँ पर कुछ ऐसा बनाना है, समझ लीजिए। अब एक काम करते हैं, अभी हमारे उस चीज की, इस सरफेस की हमने जरूरत पड़ेगी। अब समझ लीजिए मैं इसको क्रिएट uv curve कर रहा हूँ, क्रिएट uv curve, तो इसका भी uv curve बन गया। देखिए मतलब ये कितना भी टेढ़ा मेढ़ा हो यहाँ पे फ्लैट ही आया है। अब मैं इसके अंदर काम करता हूँ, मैं एक चीज यहाँ पे वही वाला ले लेता हूँ मैं, ठीक है दोस्तों। एक कर्व ले लिया और इसको मैं थोड़ा बड़ा कर देता हूँ, ओके दोस्तों, अब देखते हैं इसके साथ क्या अत्याचार होता है फ्लो करने के बाद में। Flow along surface rigid no कर दिया मैंने, प्लेन, और ये ऐसे यहाँ पकड़ लिया मैंने और इसके ऊपर क्लिक कर दिया मैंने। तो ये देखिए कहाँ से क्या जा रहा है, कुछ जा रहा है, कुछ पता नहीं चल रहा है दोस्तों, देख रहे हो आप। तो प्लेन यहाँ से यहाँ, ये देखिए कुछ भी पता नहीं चल रहा, मतलब ये देख रहे हो आप, कुछ भी कहीं पर भी हो रहा है। तो ये चीज गलत है। तो आपको क्या करना है समझ लीजिए, आपको यहाँ पर कुछ ड्रॉ करना है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, मैं इसको हटाता हूँ। ठीक है दोस्तों, ये छोटा कर लिया मैंने, ये डिलीट करता हूँ, मुझे नहीं चाहिए। तो आप क्या करना चाहिए आपको, ठीक देखिए एक्सट्रैक्ट एक्सट्रैक्ट, मतलब आप कैसे भी कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। एक्सट्रैक्ट आइसोकर्व से मैं ये देखिए एक आइसोकर्व ले लिया मैंने यहाँ पे, ठीक है। इसका मिरर मार देंगे हम लोग यहाँ पे, ये हो गया मिरर। फिर एक्सट्रैक्ट आइसोकर्व कमांड दे दी मैंने, ओके एक्सट्रैक्ट आइसोकर्व कमांड दे दी मैंने, और टॉगल करके मैंने यहाँ से यहाँ पर एक ले लिया है, ठीक है। अब देखिए इसको मैं, इस चीज को मैं कॉपी करके हाइड करता हूँ क्योंकि मुझे ओरिजिनल रिंग को डिलीट नहीं करना है, ठीक है दोस्तों। अब मैं ट्रिम करूंगा, ट्रिम कर रहा हूं मैं, मुझे नहीं चाहिए ट्रिम का अलग वाला पार्ट, ठीक है दोस्तों, ये हटा दिया मैंने, हटा दिया मैंने, ओके ठीक है। अब इतना सा पार्ट बचा, लेकिन इसके पॉइंट्स ऑन करूंगा तो देखिए पूरे तो भी ये प्रॉब्लम करेगा। तो बेस्ट वे ये है कि आप इसके पॉइंट्स को कम करें। तो मैं श्रिंक कमांड दिखाता हूं मैं आपको, shrink trim surface to edge, यही लेना है दोस्तों। तो अभी देखते हैं, मैं F10 करके दिखाता हूं मैं आपको। ये देखिए अब इतना ही पोर्शन बच गया मेरा, देख रहे हो आप, जितना ही है उतना ही बचा है। सो दोस्तों अब देख सकते हो यहाँ पे। अब आप इसका create uv curve कर दीजिए, ठीक है, क्या आ गया इतना सा, कोई बात नहीं दोस्तों। अब इसके ऊपर आप सिलेक्ट करके आप कोई भी मोटिव डाल दीजिए। मैंने बहुत छोटा लिया दोस्तों, कोई इश्यू नहीं है, आप ले सकते हो बड़ा, आपको जैसा चाहिए वैसा। ये देखिए मैं इसको कॉपी करता हूँ, 3-4 बार हो ही जाएगा, ओके 4 बार हो ही गया। और इसको मैं फ्लो अलोंग सरफेस करता हूँ और बाकी सब वही प्लेन।
ये देखिए, सॉरी उल्टा हो गया, कोई बात नहीं। प्लेन आप यहाँ से यहाँ ले लीजिए और वहाँ पे ही क्लिक कीजिए जहाँ पर था। अभी भी उल्टा आया है, प्लेन भी ले लीजिए, यहाँ से ले लीजिए उल्टा, अभी भी उल्टा आया है। दोस्तों ये थोड़ा सा ट्रिकी है, आपको सोच समझ के करना पड़ेगा। ये आ गया, ये देखिए, इस तरीके से आप इसको यूज कर सकते हो। ये देखिए, इस तरीके से आप इसको कर सकते हो। फिर आप अपनी कॉल कीजिए पुरानी रिंग जो है अंदर सेव करके रखी थी आपने, हाइड करके रखी थी, इसके बाद आप इसको कर सकते हो। दोस्तों इसके बाद एक और एक कमांड है, मैं वो अलग वीडियो में बताऊंगा कि फ्लो वगैरह हम लोग कैसे करते हैं, लेकिन आप फिलहाल इसके लिए आप समझ गए होंगे कि अगर आपको कुछ रिंग के ऊपर टुकड़ों टुकड़ों में फ्लो करना है तो आपको एक अलग से एक सरफेस बनाना पड़ेगा। मतलब आप इसको पैच से भी बना सकते हो दोस्तों, कोई इशू नहीं है। आपको अगर आइसो कर्व नहीं मिल रहा है तो आपको लग रहा है कि आप मुझे कुछ अलग तरीके से करना है, तो आप इसको जैसे पैच कमांड से भी आप, जैसे ये मैंने लिया है और इसके बाद में कैसे भी ले लीजिए दोस्तों, कैसे भी ले लीजिए, जैसा आपको सूटेबल हो ना वैसे, नो इश्यू। ठीक है, अब मैं इसको काम करता हूँ, इसको मैं ट्रिम कर देता हूँ यहाँ से, तो मुझे नहीं करना है। ठीक है, अब मैं पैच कमांड से देखता हूँ पहले कि क्या बन रहा है। ये देखिए थोड़ा सा अलग बन रहा है, 25 से 5 पॉइंट्स करके प्रीव्यू देख लीजिए, कम हो गया है। ठीक है, स्टिफनेस थोड़ा सा 10, मतलब थोड़ा सा दोस्तों प्ले करके करना पड़ेगा। ठीक है, या आपको थोड़ा सा एक कर्व और डालिए इसके अंदर, एक काम करते हैं हम लोग एक कर्व और डालते हैं इसके अंदर ताकि ये परफेक्टली सेट हो। जितने ज़्यादा कर्व उतना पैच सही आएगा, ये ध्यान रखिए। ओके, ट्रिम कर देंगे दोस्तों, लेकिन परफेक्टली आ गया है मेरे हिसाब से। ठीक है, और मैं इसको कोशिश करता हूँ ट्रिम करने की। ओके, ये ट्रिम हो चुका है। ठीक है दोस्तों, अब आप इसको जब क्रिएट यूवी करोगे, क्रिएट uv curve, तो आप देख सकते हो यहाँ पर ये इस तरीके से आया है। इसका मतलब क्या है कि ये जो ट्रायंगल वाला एरिया है ना, ये वाला एरिया है, तो इसके अंदर आप जो भी ड्रॉ करना है कर सकते हो, आपको जैसा भी ड्रॉ करना है कर लो।
ठीक है दोस्तों, अभी आपको कुछ नहीं करना है, इसका ये नहीं पकड़ना है, ये भी नहीं पकड़ना है, सिर्फ ये ज्योमेट्री फ्लो करनी है। तो flow along surface plane और एक sorry flow along surface plane यहाँ से यहाँ, और आपको इस कर्व के ऊपर पेस्ट करना है। सॉरी, इसको लॉक कर देते हैं या हाइड कर देते हैं दोस्तों। Flow along surface plane थोड़ा ट्रिकी है, हम इसको एक काम करेंगे, इसको अनट्रिम कर देते हैं। ये देखिए, ठीक है दोस्तों, ये सही है, इस तरीके से है। मतलब ये सरफेस यहाँ पर है, ये यहाँ पर है, तो मैं यहाँ से ऐसे लूंगा तो यहाँ से ऐसे आएगा। ठीक है, flow along surface plane कर देता हूँ, यहाँ से यहाँ, और मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये आ चुका है। ठीक है, लेकिन ये परफेक्शन नहीं आता ज़्यादा, पैच वगैरह में थोड़ा सा ये इशू रहता है, थोड़ा सा ध्यान देके करना पड़ेगा आपको। ठीक है दोस्तों, तो आप लगभग थोड़ा बहुत समझ गए होंगे कि इसको किस तरीके से कर सकते हैं। थोड़ा सा आपको इसको हिस्ट्री ऑन करके अगर करना है तो थोड़ा सा आप इसको इस तरीके से, और आपको थोड़ा सा इस तरीके से और तो इस तरीके से भी एडजस्ट करके करना पड़ेगा। मतलब हिस्ट्री का बहुत बड़ा रोल रहेगा इस चीज में। तो दोस्तों इस तरीके से आप flow along surface command use कर सकते हो। I hope आप समझ गए होंगे। और जैसे कि ये कमांड है, ये हमारे बहुत काम आएगी जब हम लोग अभी रिंग्स वगैरह बनाएंगे, तो इसके अंदर हम लोग बहुत सारी बार इसके यूज करने वाले हो, तो उस टाइम पे मैं और भी बार बताऊंगा। सो don't worry, अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया तो वेट कीजिए, मतलब जो प्रोजेक्ट स्टार्ट होते ही मैं आपको बताऊंगा सारी चीजें। लेकिन टिल then आप ये सारी चीजें प्रैक्टिस कीजिए। आपको कुछ समझ में नहीं आया तो कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर पूछिए। मेरा ईमेल आईडी भी है नीचे लिखा हुआ saggy3dm@gmail.com, उसके ऊपर भी जाके आप कर सकते हो। और दोस्तों प्लीज अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजिए। मैंने पूरी डिटेल इंफॉर्मेशन देने की कोशिश की है इसके अंदर, अगर मुझसे कुछ छूट गया है तो जरूर मुझे बताइए। सो आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, thank you very much, bye.